Hello friends, welcome to my YouTube channel Dynamic HVAC. So friends, आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं जो हमारा cooling Tower होता है, जो cooling Tower का जो कंडेंसर का जो लाइन होता है, कंडेंसर की लाइन पे जो हमारा FRP किया जाता है, वो FRP क्यों किया जाता है, ठीक है, और इसके FRP करने से क्या बेनिफिट्स होते हैं, इसके बारे में हम समझने वाले हैं। तो सिंपली आप देख सकते हैं यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे FRP किया गया है, लेकिन क्या है यहाँ पे FRP ख़राब हो गया है। तो FRP ख़राब हो गया है तो इसको रिमूव करके इस पर नया FRP किया जाएगा, क्योंकि यहाँ पे क्या है कि कहीं कहीं से फट गया था FRP की, जिसकी वजह से वहाँ पे पानी इंटर कर रहा था तो वहाँ पे इसको डैमेज कर दिया है। तो यहाँ पे क्या किया जा रहा है, इसको FRP को रिमूव किया जा रहा है। रिमूव करने के बाद इस पर क्या है, इस पर नया FRP किया जाता है, नया कोटिंग किया जाएगा, FRP का नया कोटिंग किया जाएगा, ठीक है, क्योंकि इसको लाइफ को ज़्यादा कर सकते हैं। जो हमारा कंडेंसर की जो लाइनें हैं, अगर इस पर FRP नहीं हो तो ये क्या है, जल्दी ख़राब हो जाएंगे, रस्टी हो जाएंगे, जल्दी ख़राब हो जाएंगे। तो इसके जो लाइन है, लाइन की लाइफ को बढ़ाने के लिए इस पर FRP किया जाता है। तो बेसिकली जो इसके कुछ रीज़न होते हैं FRP करने के, तो आइए उस रीज़न को जान लेते हैं कि FRP इस पर क्यों किया जाता है। सो फ्रेंड्स, जो हमारा cooling Tower होता है, उसका जो Condenser Line होता है, उस पर FRP करने का जो मेन रीज़न होता है, उसको रस्टी होने से प्रिवेंट किया जा सके, इसके लिए उस पर FRP किया जाता है। अब ये रस्टी क्यों हो जाएगा, क्योंकि आपने देखा होगा कि जो हमारा cooling Tower होता है, तो cooling Tower से क्या होता है, पानी थोड़ा थोड़ा बाहर स्प्रेड होते रहता है, जिससे कि जो हमारा लाइनें होती हैं, लाइनों पे पड़ता है। तो लाइनों पर पड़ने से क्या फ़र्क पड़ता है, एक्चुअली बहुत सारे लाइन होते हैं, जो हमारा फायर हाइड्रेंट का लाइन होता है वो भी बहुत ओपन एरिया में होता है, जहाँ पे बारिश वारिश होती है, ओके, तो वहाँ पे तो उसको FRP Coating नहीं किया जाता है, लेकिन FRP पे FRP Coating किया जाता है। एक्चुअली जो इसका जो वाटर स्प्रेड होता है, cooling Tower का sump से जो वाटर स्प्रेड हो स्प्रेड होके जो लाइनों पर पानी पड़ता है, तो जो पानी जो होता है, वाटर होता है, उस वाटर का जो TDS होता है, TDS बहुत ही ज़्यादा होता है, अराउंड 2000 3000 ppm होता है। तो हाई कंसंट्रेशन का जो पानी अगर किसी मेटल पे पड़े या फिर उस पर पड़े तो होगा क्या कि वो जल्दी ख़राब कर देगा, जल्दी रस्टी हो जाएगा, ओके। तो इसके लिए इस पर FRP किया जाता है ताकि जो हमारा high TDS का जो वाटर है, अगर उस पर पड़े, उस लाइनों पर पड़े, तो उस पर ज़्यादा कोई अफेक्ट ना करे करे, ठीक है, इसलिए उस पर FRP किया जाता है। ये जो प्लांट है इसमें क्या है, ये ओपन एरिया में इसका cooling Tower लगा है, तो यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे ओपन एरिया में सारा ये लाइनें हैं, तो इसके लिए इस पर FRP किया जाता है, क्योंकि यहाँ पे जो cooling Tower है, तीन cooling Tower है, तो तीनों cooling Tower से पानी स्प्रेड होंगे, तो ये लाइनों पर पड़ेंगे, तो लाइनों पर पड़ेंगे तो अगर FRP नहीं होगा तो जल्दी ख़राब हो जाएंगे। इससे FRP करने से क्या है कि इसका लाइफ स्पेन जो है ना वो बढ़ जाता है, इसका लाइफ जो लाइनों की लाइफ है वो बढ़ जाती है, इसके लिए इस पर FRP किया जाता है। तो मेन रीज़न होता है रस्टी होने से प्रिवेंट किया जा सके और इसकी लाइफ को बढ़ाया जा सके। सेकंड थिंग, ये FRP करने से ये भी होता है कि ये हमारा जो लाइन होता है ओपन एरिया में होता है, हमारा इन्वायरमेंट में होता है, तो ये एक insulation का भी काम कर लेता है कि जो हमारा वाटर क्या है, वाटर हमारा जो sump से हमारा ठंडा होकर जो हमारा कंडेंसर chiller का जो chiller होता है उसमें कंडेंसर में जो जाता है, तो ये ऑलरेडी थोड़ा यहाँ पे टेम्परेचर को भी थोड़ा कंट्रोल कर लेता है कि अगर इस पर FRP ना हो तो जल्दी ये पहले ही थोड़ा गर्म हो जाएगा, तो ये एक insulation का भी काम कर लेता है। तो दो चीज़ें हैं। सो आई होप अब आपको ये समझ आ गया होगा कि कुल जो Condenser Line है, कंडेंसर लाइनों पे FRP क्यों किया जाता है। सो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें। Thank you for watching this video. Thank you.